हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे रेडबी नोट 6 प्रो के सक्सेसर यानि रेडबी नोट 7 प्रो के बारे में तो गाइस यहाँ पर रेडबी नोट 7 प्रो की कुछ स्पैसिफिकेशन से यहाँ पर लीक सामने निकल कर आई है तो यहाँ पर मैं आपको बता दू अपकी बार Xiaomi की तरप से कुछ आपको अलग कुछ हटके एक different यहाँ पर phone देखने को मिलेगा और यह phone यहाँ पर killer phone भी सावित हो सकता है जैसे कि Xiaomi का Redmi Note 5 Pro था Redmi Note 4 था तो यहाँ पर आज की वीडियो में बात करेंगे Redmi Note 7 Pro के कुछ specifications के बारे में screen, camera, battery से लेकर मैं आपको यहाँ पर price and expected launch date के बारे में यहाँ पर बताने वाला हूँ तो आज की वीडियो गाइस इंट्रेस्टिंग होगी तो इस वीडियो को लाज तक पूरा जरूर से देखते रहे लेकिन दोस्तों गर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो साथ किस बैल ऐकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिले लेटे स्मार्टफोन की जानकरी सबसे पहले तो यहाँ पर फिलाल के लिए शामी की तरफ से इंडिया में रेडबी नोट 5 प्रो का सचसर रेडबी नोट 6 प्रो अभी कुछ टाइम पहले ही लोंच किया गया है और यह फोन कुछ खास ज्यादा कमाल यहाँ पर इंडियन मार्केट में नहीं कर पाया है आप इस फोन को यहाँ पर फ्लोप भी कह सकते हैं और यह शामी की सबसे बड़ी मिश्टेक थी लेकिन अपकी बार शामी की तरफ से ऐसी मिश्टेक आपको दोबारे देखने को नहीं मिलेगी और यहाँ पर रेड़ी नोट 7 प्रो में अपकी बार आपको कुछ अलग एंड दमदार स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगे जो कि अपने प्राइस रेज में किलर फोन भी साबित हो सकता है यहाँ पर गाईज आप मत भूलिए शामी ही वो कंपनी है जिसने मार्केट में ट्रेंड सेट किया है कि अच्छे प्राइस पे बेस्ट वैल्य फोर मनी आपको प्रोइड करना और उसी कंपटिशन को देखते हुए आज कल अभी बाकी कंपनीज भी आपको अच्छा स्मार्टफोन आपर प्राइड करती जैसे असूस होनर या फी रियल्मी तो यह पर गाईज हम बात करेंगे रेडबी नोट 7 प्रो के फीचर्स के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं स्क्रीन के बारे में तो अब की बार आपको 6.5 इंचिस की फूल एटडी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी आपको जो स्क्रीन में बेजल्स होंगे बिल्कुल थोड़े देखने को मिलेगे स्क्रीन आपकी बोटर नोच डिस्पले भी आपको यहाँ पर मिल सकती है जैसे कि आपको यहाँ पर रियल्मी 2 प्रो या फिर रियल्मी यूवन में देखने को मिलती है और साथे साथ गाईज आपको 2.5D कोर्निंग गोरिला ग्लास 5 या फिर 6 की प्रोटेक्शन भी देखन से मिल जाएकी कर स्क्रीन की क्वालिटी के बात करो माँज़एं रेडबी जबरदस्त क्लीटी आपको देखने को मिलेगी ड्पी नोट 5 Pro heartी 6 Pro मुकद्वक तरहेस आपको जादव्ट ग्रेडेशन देखने को मिलेगा स्क्रीन की क्वालिटी में तो यहाँ पर काईज हम بात बात करते हैं बैक डिजाइन के बारे में तो दोस्तों आपको अपकी बार रेड़ी नोड 6 प्रो के मुकाबले काफी सारे चेंजिस देखने को मिलेंगे रेड़ी नोड 7 प्रो की बैक डिजाइन में अपकी बार आपको बोरिंग डिजाइन यहां पर देखने को नहीं मिलेग जिसकी quality है काफी बैतरी है 16MP का main sensor होगा, 8MP का secondary sensor होगा और 5MP का होगा वो आपका यहाँ पर Portrait Shorts आपको लेने में help यहाँ पर करने वाला है अगर बहुत प्रेंट कैमरा की बात करूं तह आपको 20MP का front camera आपको देखने को मिल जाएगा वो front camera की quality भी आपको जब बरदस्त यहाँ पर देखने को मिलेगी तो camera के मामले में यह phone यहाँ पर killer phone साबित हो सकता है तो यहाँ पर guys हम बात करेंगे battery के बारे में तो battery आपको फिर से वही आपको 4000 mh की battery देखने को मिलेगी और यह यहाँ पर अच्छी बात आप सभी के लिए quick charging को भी यहाँ पर support करेगा Redmi Note 7 Pro guys आपको यहाँ पर 5G का support यहाँ भी देखने को मिल सकता है जहां दोस्तों हो सकता कि Redmi Note 7 Pro आपको 5G technology के साथ आपको देखने को मिल जाए जो कि एक अच्छी बात रहेगी आने वाले यहाँ पर time के लिए सबी users के लिए तो यहाँ पर आपको face unlock option भी देखने को मिल जाएगा जो कि यहाँ पर काफी fast रहने वाला है अगर मैं बात प्रूब fingerprint scanner की तो लिक्स के coding यहाँ पर बताया गया कि अपकी बार आपको इंडिस्पले fingerprint scanner भी यहाँ पर देखने को मिल सकता है क्योंकि दोस्तों आपर Vivo and Oppo की तरप से 1820,000 के mid-range smartphones में आपको इंडिस्पले fingerprint scanner को option देखने को मिलता है तो Xiaomi भी यहाँ पर Redmi Note 7 Pro में इंडिस्पले fingerprint scanner यहाँ पर implement करने की कोशिश यहाँ पर जरूर से कर सकता है आपको यहाँ पर IR Blaster का भी support देखने को मिल जाएगा और यह phone आपका Android Pie याईनि 9.0 पर MIUI 10 पर base आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और अगर मैं variants की बात करूँ तो 4GB प्लस 64GB, 6GB प्लस 64GB के साथ साथ आपको अपकी बार 8 प्लस 128GB वाला variant भी आपको देखने को मिल सकता है लेकिन 8GB RAM वाला भी confirm नहीं है लेकिन आपको यहाँ पर 4GB RAM और 6GB RAM वाला जोरू से आपको variant देखने को मिल जाएगा और मैं बात करूँ प्राइस के बारे में तो आपको अपकी बार ये फोन 15,000 के अबोव यहाँ पर देखने को मिलेगा और यहाँ पर 21,000 के अंडर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पंदरा से 21,000 के बीच में Redmi Note 7 Pro आपको इंडिया में लौँच देखने को मिलेगा और काई समय मैं बात करूँ Redmi Note 7 Pro के लौँच देट के बार में तो भी यहाँ पर बताएगा कि Xiaomi की तरफ से जनुवरी में एक यहां पर 48MP camera वाला यहां पर कोई phone यहां पर launch होने वाला है जहां दोस्तों January में आपर जरूर से launch किया जाएगा Xiaomi की तरफ से कोई ना कोई mobile लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो यहां पर Redmi Note 7 Pro नहीं होगा जहां दोस्तों वो यहां पर Redmi Note 7 Pro नहीं होगा मेरे साब से यहां पर दूसरा कोई phone हो सकता है जनुवरी में जो launch होगा क्योंकि दोस्तों यहां पर Xiaomi ने कभी ऐसा नहीं किया है कि अभी अपना Note Series का कोई phone launch किया है और यहां पर 3-4 मैने बाद दी कोई दूसरा यहां पर phone यहां पर इतना जल्दी launch कर दे तो पिछली बार यहां पर September के आसपास Note 6 Pro यहां पर launch होगा तो Redmi का Note 7 Pro जो launch होगा वो यहां पर चाइना में आपका यहां पर वो सकता कि में में यहां पर launch हो जाए और यहां पर जुलाई अगस्तक यहां पर इंडिया में भी available यहां पर करा दिया जाए तो यहां पर April माई तक आप वेट कर लिजिए आपको यहां पर चाइना में पहले यह launch देखने को मिल जाएगा तो guys हाई होप आप यहां पर सारे doubts आपके clear होगे होगे आपको यहां पर काफिर सारे difference देखने को मिलेंगे Redmi Note 7 Pro के लिए तो guys वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल एकन को प्रेस कर दे आपको ऐसे ऐसे लेटेश टेकनिकल न्यूस आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले देखने को मिल जाएगी थैंक्स पर वोचिंग आज का वीडियो देखने के लिए